सस्क्राइब करें रिडिल टू आर्ट चैनल को और बेल आइकोन पर किलिक करें ताकि आप वीडियो देख सकें सबसे पहले पप्पू को दस्त लग गए डाक्टर ने कहा नीवू का इस्तिमाल करो दो दिन बाद डाक्टर अब दस्त कैंसे हैं पप्पू नीवू हटाते ही फिर सिरू हो जाते हैं संता की टांगे नीली पड़ गए डाक्टर जहर है काटनी पड़ेंगी टांगे काटकर नकली लगा दी गए दो दिन बाद नकली टांगें भी नीली पड़ गए डाक्टर अब बीमारी समझ में आई जीन्स रंग छोड़ती है डाक्टर मरीज से अगर तुम मेरी दवा से ठीक हो गए तो मुझे क्या इनाम दोगे मरीज साहब मैं तो बहुत ही गरीब आदमी हूँ कबर खोदता हूँ आपकी फिरी मैं खोद दूँगा मरीज दोड़ते हुए डाक्टर के पास आता है और कहता है डाक्टर साहब मुझे बहुत तेज दस्त लगे हैं डाक्टर ये गोली ले लो आराम हो जाएगा मरीज गोली छोड़ो पहले एक बाल्टी पानी दो आपकी सीड़िया दोनी पड़ेंगी आपरेशन के बाद पेसेंट बोला डाक्टर साहब क्या आप मैं रोग मुक्त हूँ सामने से जबाब मिला बेटा डाक्टर साहब तो दार्ती पर ही रह गए मैं तो चित्रगुप्त हूँ चिंटू डाक्टर साहब दो साल पहले मुझे बुखार आया था डाक्टर तो अब क्या है चिंटू आपने नहाने को मना किया था आज इधर से गुजर रहा था तो सोचा कि पूशता चलूँ अब नहालूँ क्या आपरेशन टेबल पर लेटा हुआ मरीज डाक्टर साहब हास्पिटल में कब तक रुकना पड़ेगा डाक्टर आपरेशन ठीक हुआ तो एक सप्ता है नहीं तो सिर्फ आदा घंटा डाक्टर मरीज से तुम्हारे दांत निकालने पड़ेंगी मरीज कितने रुपे लगेंगे डाक्टर दोसो रुपे मरीज येलो पचास रुपे डीले कर दो निकाल मैं ख़द लूँगा